समाध्य दर्शक्विन्द पुर्षतम मास्माहत्मय को प्रवचन स्रिंखलामा या रुष्षप महार्दिक स्वागत एबंग अभिबादन आमीले हीजो प्रवचन स्रिंखलामा अध्याय 29 को कथाशार प्रस्तुत गरेका थियों जहां मार्शी बालमे के लिए दिड़धन्वा राजा को पूर्व जन्मको कर्म समस्कार बताये का थिये आजेको बसाई मां अध्या 20 को कथाशार प्रस्तुत गर्दाई छों आउनों शेरों केस अध्या मां के कथाशार बिशे बहतु रहे छन नईमी शारने छत्रमा सुता नामा पौराणिक समक्या रिशेवर ले थब जिकाशा राखते भने महामोनी बालमे की बाटा आपनों पूर्व जन्मको ब्रतांत सुनी पसी राजा दिड़धन्वाले के भनेगा थिये तेशको पने ब्रतांत सुन्ना चाहां चौं उन्हेको प्रश्ण सुने पसी सुता नामा पौराणिकले मध्यान श्रांकार लागी हिन्न लागया महार सी बालमी की लाई दिड़धन्वाले जुन प्रश्ण गरेखा थिये तेशले समझना गरदै सुनान लागये तेती ब्लादिट इड़धन्वाले महर सी बालमी की समख्या यही प्रस्णा गरेखा थिये की पुर्व जन्म को कुरा भहेकाले केई पनी सम्झाना चाहिना। सम्झार में काशेली पनी आपनी पुर्व जन्म को कुरा थाह पाउँदैना। तथा पी सन्थान को जन्म भहेका आदार मा आपनी जन्म भहेका अन्मान लगाउना सक्छा। बने पुर्वा जहरू मरेको आधारमा आपनो पने मिर्तिको अन्मान लगाऊना सक्षा, तर पुर्वा जन्म को कुरा बने कसाई ले पने अन्मान लगाऊना सब पहिना। प्रकर्तिले उसई को हितका लागी नहीं एस तो ब्यवस्ता गरी दियेको छा। येदि सबाईले आपनो पुर्वा जन्म घूरा था पायो बने तांवाऊथियो बने कती बेला की भायको थियो चांवाँ और की कस्तो अवस्ता सांन गर्नो परी को थियो बनने जस्ता याबत कुरा था पायरा उनिशाशी न सक्षा रा जीवन दुखमय होना सक्षा राम्र काम भायगो रहेशा राम्र स्थान पायगो रहेशा बने पनी अहंकारी होना सक्षा अहंकार बनना सक्षा नराम्र काम गरेरा दुखा पायको रहाई चा बने निशासी न सक्छा। तेसाइले त्यस्तो अवस्ता नावस मने र भगवान ले नहीं यस्तो व्यवस्ता गरी देका। एदेवी धर्मसात्राले आमाको गर्वमा हुदा पुर्व जन्मको कुरा थापायको भयपनी जन्मेर पईड़ो रुवाई संगे तीस्चव विर्शन च भनेको छा। गर भीत्र हुदा पुर्व कर्म थापायर आइन्दा जीवनना धुखदाय कुनेईपनी कर्म गर्दी न भनेर कसम खायको हुँच। तो गर्वस्त बालक शिशुले तर जन्मना साथ तीस्चव विर्शनी भयकाले कर्म संस्कारले जत्ता दोर्याउँच। तेते तीरा लागी रहेको हुँच। भने उनियरको अभिमत रहेको छ। एद्देभी कुनेई-कुने रिशीम उनियरू रवीत्रागी महापुरुशर्मा पुर्वजन्मको कुरा थापायुने सक्ति इता हुँच। तर उनियर लेपने गहन ध्यान को आपसिकता पर सा त्यों था पाऊ नको लाई। त्यों पत्ता पाऊ नको लाई। ध्यान करदा करदे जब उनियरू अचेतन मन को तहम अपक्षं तब मात्रा उती बेला को कुराँ इस फुर्ण हुना थाल था। तरह यो निके गईरू कुरा भायकाले नारत जथा देवर्शी हरू, विश्वामित्र, बसिष्था, बाल्मिकी जथा के मार्शी हरू को मात्रा बसको कुराओ और उस सबाई ले जन्मना साथ पुर्वा सब्सकारलाई बिश्मिर्तिको गर्तमा समाधिस्त गरी सगेगाँ देड़ धन्मनालापन देश्थे भायको थिव। जव देड़ धन्मना बाट इस्तो प्रश्ण सुने तव मार्शी बाल्मिकी ले भने राजन ठीक बन्न भाय। पुर्वा जन्मका कुडा था पाउने दोस हो है ना शबय लात्या स्ते हुँनच तर था पाउने प्रियाश नगर्नुचाईं दोस हो, तपाउन धन्या हुनच की नकी था पाउने प्रियाश गरदई हुनुच। पुर्शोत्तम मैना को उपाशना गरना चाने ले सरपर्तम ब्रह्म मुहुर्तमा उठनो पर्छा। ब्रह्म मुहुर्त भनको पांच गड़ी राद बागी हुदा को अबस्ता हो। यो भने को सामन्य तया बिहान को तीन बजे को समय। प्रतेक्राद चार प्रहर को हुँच। इनमा पईविलु प्रहर और भेलुका छ बजे देखी नौ बजे समय को समय सामन्य मानिस जागा हुँच। यह समय मानिस सामन्य माननिस जागर हुँच। 10 देखी 12 बजे समय को समय भोगी हुँच। तिस में तीन वज्चाम रोगी होरु जागे, कििने खियाक का गर्यओ, खुग का गर्यओ, आयागे गर्यओ, आत्तो कर्यओ गर्यओ, रोगी होरु सब्सक्तु ठीनी रखिये, 2012 भड दभावलर, 6 बड़ी रखिये, खोगी लगी रखिये । त्यों बजी समय हो शुद्वन भाटों योगी जॉव स्भालों 2-3समा ुर्गी जाने शुरू अर्थार उन्हों वरीकर्ट। ब्रतोपपासगर्ने मानिष लिपने तेशा ही समय मां ज्यागनो पर्छा यो भने को ब्रह्मम ओर्त हो। युश्कु वर्थ यो है ना कि ब्रत को दिना मात्रा तेथी ब्यला ज्यागने हो। अगी पशे ब्याना आठबाए समन सुत्यपने उन्चा भन्ने होगे न। आपनो हेत्र उन्नती चाहने सवयले तेई समय में जागने प्रयास गरनू पर्छा। एस ताब मानेज स्वत योगीहर को समुम पर्णे गई रहकाऊंचा। बेलुगा सुतने बेलापने दीन भरको काम को समिक्षा गरनू पर्छा। रामरु काम करलागी भगवानला धन्यबात दिनू पर्छा। बागवान से खिमा पर्णा बर्णो पर्णो पर्छा। जहोश इसरी ब्रह्म मुर्तमा उठेर एक छिन ब्रह्म चिंतन गरनु परच, यह वने को आजगो दिन सुभा होश। जुकियर बने अभुपाटा कुने अपिर्य काम न होश। दिन भर असल माने संग मात्र भेड होश। और असल कुराको मात्र चिंतन गरन पायोश। भने रा भगवान शित प्रार्थना गरने कुराह। तेस पचे उठेर दिशापी साफगरना जानु परच। दिशापी साफगर्दा बिहाना भई नएरिते दिशामा रा बेलू का जानु परच। तेस्तो अवाथ भई बने दिशामा जानु परच। इजो आज घरमे गरनु परणे अवाथ देरेगो च। बाहर जानी काम गाउगर्माता अजे कताई चन्ट तर गाउगर्माने हराई सगो तर शहर बाजारमा तेस सांबब चाहिए घरमे गरनु परणे होँच। नरम कपड़ाले। एती बेला बोलना होँदाई ना तेसेले मुख बंद गरने बानी बसाउनु परच। दिशागरी सेगविशी माटोबा साबन पानेले हाथ मिची-मिची दोनो परच। तिर्थको जलमा दिशापिशा गरन पनी होँदाई ना रा दिशाच सफागरी को आधुनो पनी होँदाई ना। छुट्राई भाणामा पानी डियरा अली परकतोई गए रा हाथ सफागरनी काम गरनो परच। एशरी हाथ गोडा धोई सगे पाशी सोर पल्टसमा कुल्ला गरनो परच। तेथी संबब नवहे पनी बार पड़क्त गर नहीं परच। तेश पसे आखा पूचे रा, चीशुपानी बार अखा पूचे रा । धती बतनले दात मालनो परच, यूजव आज मन्जन्द ब्रस ली गरनी चलन चुंछ तर ब्रस नरम हनो परच, मन्जन्द पानी तेथी राम्र होनो परच तेस बचे आत्मन गरे रस्नान गरनु पर्छा, शरीर भगवान को मंदिर भायकाले यसला सदैव सफार सिर्णार राहनु पर्छा, एसे गर लागिने चन्न को व्यवत्ता गरियेको, चन्न लगाउने परमपरा चलेको, सुन्दर बनाउने अकर्षक बनाउने भवगान को आफुलाखुन अन्कुल्छा, तेकिस्म को चन्न लगाउने प्रयास गरनु पर्छा, आईव बढवने विचार होकी, ऐस्वीर बढवने विचार होकी, जन विचार चन्न लगाउने परमपरा बानी बशाउनु पर्छा, तेस बची प्रानायम गरे रा संध्या बंधन गर फुजा क्रृप्लभक पुजा कि पुजा गरिले अपर नहिए स्वतिन भगवान की राखे रात्यकर सुट्रियुडृ शुट्रै कetic Uns veg weekly विदी पुजा गर्नति पुजा clean पुजागरी सकति पट्र बस्त्र भेटी रा नवर बेटे चड़ाँगू पर्षा भगवान को मूर्थी में एटि गईब पट्रार्थनागर्नू पर्षा संसार मा धन्संपते पधन प्रतिष्था बारं बारता मिलना सक्षा तरो शरीर बारबार मेल दाई ना तेसे लिए इसला है सद्वोय गर्न पर शान। यो वने को भगवान को भक्ती रा उनला मन पर ने काम शेवार पर उपकार नहीं हो। अन्ते काल मा संहे जाने भने को यसते ही कायरे का प्रतिफल नहीं हो। अरु सब जहां थियो तेही रहन। बुड्याहिने बागीनी रे जाष्ति हो आखी हो। अरीछ माया रे थाक शीवरु शान पर नहीं को भागीनी जाश्ते खीना है । बाटकूरेर वश्यकोंच, अडिकदी खान भिर्मतलमाथी परनी वित्र के आई लागी हाल, रोग कसे गवनी बाईरा हुदाईना, संचार बड़ा आउनी हाईना, देवी देवतारे शार आउनी पाई नी हाईना रोग, बूद प्रते लिवनी पाई नी हाईना रोग, आप आउनी वित्र सा, आउनी शरिर वित्र ही रोग, जब खान, पान, अहार, बिहार दीन, शरिय विग्रेंच, ता शरिरिक सक्ती कमजर होंच, रोग ले टाव को उठाउनी अफसर प्राप्त कर्छा, तेसेले सट्रु जास्ताई बने राबाटकूरे राबाटकूरे राबस्य लक्षमी चन्जल चिन, कती वेला कसको पास्मा पुक्चिन, कसको सात्मा मंचिन, पत्तह होंदाई जीबन फुले को फूल जहते हो, कती वेला वहलावंच, थाहे होंदाई बिशे बग सपना जशताई हो, व्योंजदा केई पनी रहांदाई जशरि मानिस, जशरि सर्पले आदा निले को भ्यागुतले अगारी आएको माखो खाना खोजच तेसे गरी आई सकीएको पनि था न पायरा अरुलाई दुखदिने काम गर्छन। यह बन था ठुलो मूर खता और कोखमुदाई जब शरीर धनले साथ दिन दाई ते दिवलाद धर्म गर्ण चाहरा पनि शकिन न। तेसे ले अखर निस धर्म कर्म मा ध्यान दिनो पर साँ। यह बन था न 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 नाम जबगर्ना बने बेश्वनाव दाइन। ये महिनालाए भगवान प्यारो मानेर आमने नाम्रभ सक्ति देखाचन भगवान ले प्रशुत्तम महिनालाए तेसले अरु बेला भन्दा एती बेला गरियेको पुन्यकारियेको प्रतिफल ज्यादा पाएन चा। पाएली ये सलाई सबै ले हेला गरियेका थी जब भगवान ले आपनो बनाये तेसले ये महिना भन्दा उत्तम महिना अर्को हुन्न नसकेको। जशरी तिर्था हरुमा गंगाजी ब्रिक्षे हरुमा कल्प ब्रिक्षे रत्न हरुमा चिन्ता मनी गाई हरुमा काम देनो रशास्त्र हरुमा बेद समान अर्को उत्तम चाईना तेसले महिना हरुमा ये पुरुषत्तम महिना बंदा उत्तम अर्को महिना चाईना। येस मेना को अधिस्ठात्री देवता पुर्षत्तम भगवान नहीं। तेसेले उने पुर्षत्तम भगवान को पुजा गर्णो पर सा उपासाना गर्णो पर सा भनिये को हुँ। आधने दर्शक बिन ये सद्याको मटा मटी कतासार इने हुन। इप्रसंग बात्र हामी लाई निम्नानुशार संदेस्ताप्त भएकोचा। पहिलो संदेस्ता क्ये बने मारव जीवन अनमोल अप्रत्रीम शा। यो आपहिमा शरीर मात्र होई ना भगवान को मंदिर हु। तेसेले इसको समर्खेन सदुपयो गर्णो पर सा रर अलग सफा राखनो पर सा, सुस्त राखनो पर सा, सुन्दर राखनो पर सा। पहिलो संदेश आमेले इस कथा प्रसंगाली एहने देखो छा। दोसरो संदेश के बने समय आउचा तरफ पर खेरा बहता है। जे गर्ने हो समय चांदे गर्नों पर छा। अहले मेरो विलाब आचेने तिर्था जाने अली पछी जाने हो। बुड़ेश काल लागयो है क्या तरफ गर्न दालिया चानी। निके धारमी देख आचेने बुड़ेश काली चानी। प्राए बजार में इकुरहरू सुन्नी न चानी जाने बाल पन केई पहनि हो। तिर्था जाना लाई बुड़ो होनु पर्षा बननी होई। थासे ने बुड़ो वशी जाना पो सकी दाई। जान्चु बन्जा मन्दे जानी समय नमिलन पो सक्षागी। नमिलने अवस्ता पो आउनी होगी। । तिर्थ檬्रत यग्या अनुष्टां धार्मेंगपरववपकार परहीत जती पनी वगवान ले देखायेका कर्मा हरूशन वगवान ले देखायेका बाटा हरूशन आपो श्वस्ता हुदे शरीर स्वस्ता हो दे ने गर्णो पर्षा और ने था बरे पसाताप गर्णो को बिकलबर रहने छाई ना कि ने की समय ले परखेर बस्ताई ना येस अध्याये लिद्येको और को स्वांदेस ये ने हो आधनी दर्शाग्वेन इने प्रस्वांगो को साथ है आजाले बिदा चाहांचू अस्त बिदा दिनुस नमस्कार